कि आपका स्वागत है जैसे कि हर एक तरह का वीडियों हम बनाते हैं आप लोगों के लिए किस तरह के प्रोडक्ट करना है कैसे प्रिंट करना टंपरेचर क्या रहेगा तो आज ये टाइल फोटो फ्रेम है जिसमें कि प्रिंट करने बाद कितना फूरत लेगा और इसको किस त विए तरह से कटैन का प्रिंट निकाल एक निकाल सकते हैं किसे कंपनी का professions सकते हैं जो ऑॉडर है नयएको प्रिंट कर सकते हैं ऐसा ऐसा नहीं कि पाटckenस प्रेंड चुछ भी परिंट कर सकता कि इसकाता टाइमिंग टंपरेचर परेंटेंटर आधे 300 में टाइमिंग 160 सकेंड तइस्स तरह से प्रेंट ऑद इस तरह से लगाना और टाइल पीडस लगाने के बाद इसमें सब्लीमेशन टेप लगा दे जाए इस तरह से मशीन रखना एक बाद को धियान रखना जो मशीन यहां से सेट होता है टीशक पे वह सेट नहीं जाएगा क्योंगी इसकी हाइट चुटी जादा होती है तो यहांसे हाइट आप रिजेश्ट कर लिए अपिसे तरह से यहां मसील लाना है और इसका टाइल भर इसको यह तंद को नीचे दबा देना है बस यह आप प्रिंट होने होना स्टार्ट हो गया है आप इसे सेल करने के लिए मैं तो हमेशा बताता हूं कि सबसे पहले तो सेल ह तरह से लिए आप आप अंलाइन, ओफलाइन या किसी का और वो बड़े में होता है, इसके बारे माँ सग्णक्राइब अच्छा होता है, या नहीं लगा सकते हैं और प्रीट के दिखाऊंगा, या कही रख सकते हैं, या दिवार पर भी लगा सकते हैं, इस तरह से इसे आप कस कुछ जिस्ट कर सकते यह भी बहुत चलता है यह भी ट्रेंडिंग बहुत हमेशा रहता है इस का स्टॉर बहुत कमी मिलता है लेकिन मेरे पास हमेशा एवलेबल रहेगा हरेक साइज में साइज आपको अलग-अलग मिलेगा आठ बार में लेलो नौ इंच भाई शैंच में मिल मिल तरह वह तो आपको पता ही है लेकिन अगर स्टाइल के बता रहा था कि आपको की तरहां परना है और यह प्रिंट हो गया रेडि हो गया तो आपना इस तरहां गलप सी रखना पर देगा क्योंकि नितारी बहुत जादा गर्म होता है वह जयादा इंद ऊता और सके इसे मैं यहां पर लगाता हूं लगाने के बाद आप यह देख सकते हो कितना खुशूरत कितना अच्छा प्रिंट हो गया एज़िटी जैसा पेपर था उससे इस पर दीख रहा है तो आप इस तरह से प्रिंट कर सकते हो अगर कोई तरह क्या दिक्कत हो तो आप मेरे टीम को सकते वीडियो कॉलिंग पर हर एक प्रॉब्लम को सल्यूशन देगा 110 पर्षेंट सल्यूशन होगा ही होगा ऐसा नहीं है कि प्रॉब्लम का हर एक सल्यूशन आप कॉल कीजिए अगर इस तरह के मशीने आपको पर्चिस करना तो उसके लिए भी कॉल कर सकते हैं कोई तरह का दि आपको प्रोड़क आपको घर तर डिलिवर हो जाएगा थैंक यू